लेखा सास्तर कक्सा बारा अध्याय आठ परेशन खाते नमस्कार मित्रों मैं रामावतार बटु का आपका स्वागत करता हूँ मैं एक श्वय पाठी विद्यारती हूँ मैं इस परकार पढ़ता हूँ जिससे मुझे 70% से अधिक याद हो जाता है धन्यवाद फ्रशन एक वस्तु के बाजार को इस्तानी इस्तर से अंतराष्टे इस्तर पर किसने पहुँचाया है उत्तर वेश्वी करण विक्यापन एम संचार करांती की वर्तमान दोर ने वस्तु के बाजार को इस्तानी इस्तर से अंतराष्टे इस्तर पर पहुँचाया है प्रश्न दो, वेवशाई का नेतिक दाइत्व क्या है? उत्तर, वोगता को किसी वस्तु की उपलब्दता समय पर और शुगमता से हो ये निश्चित करना वेवशाई का नेतिक दाइत्व है? प्रश्न तीन, वोगता को किसी वस्तु की उपलब्दता समय पर और शुगमता से वेवशाई किस परकार करा सकता है उत्तर जब उसके पास वेवशाई के परती निदी विविनी स्थानों पर उपलब्ध हो परशन च्यार वेवशाई के परती निदी वेवशाई के लिए क्या कारिये करते हैं उत्तर वेवशाई के परती निदी अपने स्वामी का माल उफभोक्ता तक आसानी से पहुँचा देते हैं प्रेशन पांच प्रेशन क्या है उत्तर वेवशाई का माल परती निदी के माद्यम से समय पर और सुगमता से उफभोक्ता तक पहुँचाना ही प्रेशन है प्रशन 6 प्रेशन में व्यवशाई स्वामी को क्या कहते हैं उत्तर प्रेशक कहते हैं जो अपना माल परतिनीदी के माद्यम से उपवोगता तक पहुंचाता है पर्शन साथ प्रेशनी कौन कहलाता है उत्तर वेवसाही के माल पर कमिशन लेकर माल या वस्तु को विक्रिय करने वाला प्रेशनी अथ्वा परतिनिदी कहलाता है पर्शन नो परेशन की परिबाशा क्या है उत्तर जब मालका स्वामी या परधान अपने परती निदी को इस आधार पर माल बेजता है कि एजेंट द्वारा माल का विक्रिय किये जाएगा तथा इस कारिये के लिए उसे बेचे गए माल पर पाराश्मिक के रूप में निश्चित दरपर कमिशन दिया जाएगा इसे परेशन कहते हैं सरल वासा में बेजने की किरिया का नाम परेशन है परेशन संबंदी समस्त जो खिम लावें आनियों का उत्तरजाई परेशक या परदान ही होता है परेशन दस परेशन की विशेषता हैं क्या है उत्तर एक परेशक द्वारा परेशनी को विक्रिय के उद्देश से माल वेजा जाता है दो परेशक परेशनी में स्वामिय प्रितिनी दी का संबंद हो 5. प्रेशनी को माल के विक्रेए पर कमिशन का अधिकार है 6. माल का वास्टिक स्वामी प्रेशक है वही लाब का अधिकारी है तता आनिवे खर्चों के लिए उत्रदाई भी है 7. प्रेशनी माल का निच्छे पिती होता है माल की सुरक्षा उसका दाईत्व है प्रस्ण 11 प्रेशन का एक वाक्य में उत्तर क्या है? उत्तर जब प्रेशक द्वारा प्रेशनी को इस आयसे से माल बेजा जाता है कि उसके द्वारा विक्रे करने पर कुल माल पर कमिशन मिलेगा प्रेशन कहते हैं प्रस्न बारा जावक प्रेशन क्या है उत्तर प्रेशक द्वारा प्रेशनी को बेजे गए माल को जावक प्रेशन कहते हैं प्रस्न तेरा आवक प्रेशन क्या है उत्तर प्रेशनी के पास प्रेशक के द्वारा आया हुआ माल आवक प्रेशन है प्रशन 14 प्रेशन कोन है उत्तर माल का स्वामी जो प्रेशन पर माल विक्रिय के लिए बेजता है परदान या प्रेशन कहलाता है प्रशन पंद्रा प्रेशनी कौन है उत्तर वेव एक्ती जिसे प्रेशन पर माल बेजा जाता है दता इसके द्वारा माल उपभोकता को बेचा जाता है उसे प्रेशनी या एजेंट कहते हैं प्रेशन सोला कमिशन किसे कहते हैं उत्तर प्रेशनी द्वारा माल को विक्रे करने पर विक्रे की रासी पर जो पारस्मिक मिलता है उसे कमिशन कहते हैं प्रशन 17 कमिशन कितने परकार का होता है उत्तर तीन परकार का एक सामाने कमिशन, दो परिशोद या डेल क्रेडर कमिशन और तीन अधिभावी कमिशन है प्रेशन अठारा सामाने कमिशन क्या है उत्तर प्रेशनी को माल के विक्रे मुल्ले या बीजग मुल्ले पर निश्चित दर्शे कमिशन दिया जाता ये प्रेशनी के कारिय का परतिफल है यही सामाने कमिशन है पर्षन गुनिस परिसोध या डेल क्रेजरेर कमिशन क्या है उ इसे प्रेशक वहन करता है यदि डूबतरिन वहन करने एम उधार रासी वसूल करने का उत्तरदाई त्वे प्रेशनी लेता है तो इस कारिये तु प्रेशक द्वारा प्रेशनी को अतिरिक्त कमिशन दिया जाता है जिसे परिशोद कमिशन कहते हैं प्रेशन 20 परिशोद विक्रेजरी दर्शने दिया जाता है प्रेसल एक इए ऐकिस आदीदहर्वी कमीशन क्या है उत्तर परेशक द्वहार प्रेश्णी को ये थिगार दिया जाता है कि वह मालका विक्रेजर प्रेजरी अधिक मूल्य सरे है, तो वास्त्विक बिजक मुल्य से अधिके राशी पर जो कमिशन दिया जाता है उसे अधिभावी कमिशन कहते हैं प्रेशन बाईस सूचनार्थ बिजक क्या है उत्तर प्रेशक द्वारा प्रेशनी को बेजे गए माल का विवरण जिसमें वस्तुकी किस्म, माल की मातरा, बिजक मुल्य, माप तोल, खर्चे आधि के बारे में सूचना होती है उसमें प्रेशक द्वारा प्रेशनी को आवश्यक निर्देश जैसे माल को उधार बेचना, बिज़क मुले से अधिक पर बेचना, कमिशन के परकार आधिकी सूचना होती है प्रेशन तेईस प्रेशन पर अग्रिम क्या है उत्तर प्रेशन द्वारा माल के विक्रे से पूर्वही प्रेशक को कुछ राशी चेक विनिवे बिल अग्रिम दिया जाता है तो इसे प्रेशन पर अग्रिम कहते हैं विनिमेविल के भुगतान पर बट्टे की राशी को आनी मानते हुए प्रेशन खाते में नाम कर देते हैं। प्रेशन चोईस विक्रे विवरण क्या है उत्तर प्रेशनी द्वारा माल के विक्रे के पस्चात प्रेशक को बेजा गया विवरण। विक्रे विवरण कहलाता है इसमें बेचे गए माल के कीस मातरा विक्रे मुले खर्च कमिशन परेशन पर अगरिम आदी का विवरण होता है 25. संबंद के आदार पर प्रेशन और विक्रे में क्या अंतर है? उत्तर प्रेशन में प्रेशक और प्रेशनी का संबंद होता है और विक्रे में करेता हैं विक्रेता का संबंद होता है 26. स्वामित्वे के आदार पर प्रेशन और विक्रे में क्या अंतर है? उत्तर प्रेशन में माल का स्वामित्वे प्रेशक होता है जबकि विक्रे में माल का स्वामित्वे करेता का होता है प्रशन 27 जोग खिम के आदार पर प्रेशन और विक्राय में क्या अंतर है उत्तर प्रेशन में प्रेशन द्वारा माल बेचने पर कमिशन मिलता है जबकि विक्रहें में विक्रेता द्वारा माल बेचने पर लाब मिलता है परशन गुन तीस विवरण के आधार पर प्रेशन और विक्रहें में क्या अंतर है उत्तर प्रेशन में सूचनार्थ बीजग बेजा जाता है जबकि विक्रहें में बीजग दिया जाता है परशन 30, अधिनियम के आदार पर प्रेशन और सयुंक्तसास में क्या अंतर है? उत्तर, प्रेशन में आपसी अनुवन्द या एजेंसी समंदी कानून नियम लागू होते हैं, जबकि सयुंक्तसास में आपसी अनुवन्द या साजेदारी अधिनियम के प्रावधान लागू ह होते हैं प्रशन 32 पूंजे के आधार पर पुष्ण एम सह यूंग्त सास में क्या अंतर है। प्रेशन में प्रेशक की पुझी लगती है। जबकि सहुझ्त सास में सवी सास्षी पुझी लगाते हैं। प्रश्न तेईस, लाब के आधार पर प्रेशन और सयुग्त सास में क्या आंतर है? उत्तर प्रेशन में लाब केवल प्रेशक कोई मिलता है, जबकि सयुग्त सास में लाब का बंडवरा सभी सास यों को किया जाता है. प्रेशन तेईस, अवदी के आधार पर प्रेशन और सयुग्त सास में क्या आंतर है? उत्तर प्रेशन की अवदी सयुग्त सास से अधिक होती है, जबकि सयुग्त सास अल्पकालीन होता है, उद्दे से पूरा होते ही सयुग्त सास समाप्ध हो जाता है. प्रेशन 35 वीवरण भेजने के आधार पर प्रेशन और स्युंग्चास में क्या अंतर है उत्तर प्रेशन में माल के विक्रे के पस्चाद प्रेशनी द्वारा विक्रे विवरण भेजा जाता है जबकि समय द्वारा दिये गए वेवारां का विवन समय दूसरे को बेजते हैं परशन 36, परेशक पुस्तकों में कौन कौन से खाते खोल ले जाते हैं उत्तर एक परेशन खाता, दो परेशनी खाता, तीन परेशन पर बेजे गए माल का खाता और चार अन्य ऐसा माने आनी खाता आदी खोले जाते हैं प्रस्ण 37 प्रेश्णी की पुस्तकों में खोले जाने वाले खाते कौन से हैं उत्तर एक प्रेश्ण का खाता दो कमिशन खाता आदी खोले जाते हैं प्रस्ण 38, क्या बिना विका इस्टाग का मुल्यांकन करना आवश्यक है यदि हाँ तो किस परकार ग्याद किया जाता है उत्तर हाँ बिना विका इस्टाग का मुल्यांकन करना आवश्यक है इसे निम्ण परकार से ग्याद किया जा सकता है एक इस्टाग का वास्तविक मुल् जो दोनों में से कम है उस पर किया जाएगा, दो, परेशक द्वारा किये गए समस्त वे अनुमानित जोडे जाएगे, और तीन, परेश्णी द्वारा किये गए खर्चे अनावर्ति वे माल को गोदाम तक पहुंचाने में, जैसे बाड़ा, चड़ाई, उत्राई, चुंकी, म मजदूरी आदि वे अनुमानित जोडे जाएगे, परेश्ण 49, आवर्ति वे कौन से हैं, उत्तर, गोदाम गिराया, भीमा वे, विज्यापन वे, विक्रे वे आदि, जिनको बार-बार समय समय पर करना होता है, परेश्ण 41, अनावर्ति वे क्या है, उत्तर, बाड़ा, करता है, उत्तर, एक, जब प्रेश्णी को कमिशन नहीं मिलता है, तो डूबत रिन प्रेश्ण वेन करता है, और दो, जब प्रेश्णी को डेल क्रेडर कमिशन मिलता है, तो डूबत रिन प्रेश्णी वेन करता है, ये राजिय प्रेश्णी के कमिशन में से कम की जाती है, धन्यवाद